नमस्कार। Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम इस अध्याय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण आंकिक प्रश्नों को हल करते हैं। अब यहाँ पर देखिए पहला आंकिक प्रश्न दिया गया है और इसमें कहा जा रहा है कि एक 25 फेरों वाली कुंडली का क्षेत्रफल 1.6 सेंटीमीटर स्क्वायर है। इस कुंडली को 0.3 सेकंड में 1.8 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के एक चुंबकीय क्षेत्र में इस प्रकार रख दिया जाता है कि इसका तल क्षेत्रफल की फ्लक्स रेखाओं के लंबवत हो। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान क्या होगा, और सेकंड कंडीशन में ये पूछा जा रहा है कि यदि कुंडली के तार का प्रतिरोध 10 ओम हो तो उसमें कितना आवेश प्रवाहित होगा। अब यहाँ पर देखिए कुंडली से गुजरने वाला जो संपूर्ण फ्लक्स होता है, चुंबकीय फ्लक्स होता है, इसकी वैल्यू कितनी होती है? तो इसके लिए फार्मूला होता है phi B is equal to B into A, और इसी फार्मूले की सहायता से हम चुंबकीय फ्लक्स की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। बी क्या है? बी चुंबकीय क्षेत्र है और ए यहाँ पर कुंडली का क्षेत्रफल है। अब यहाँ पर देखिए जब कुंडली को हमने चुंबकीय क्षेत्र के बाहर रखा था या चुंबकीय क्षेत्र के बाहर रखने से पहले कुंडली से जो गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स था उसकी वैल्यू थी शून्य, लेकिन जब हमने कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रख दिया, कब रखा? 0.3 सेकंड में, तो इसके बाद गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स कितना होगा? तो यहाँ से इसकी वैल्यू हम इसी फार्मूले की सहायता से कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए बी की वैल्यू कितनी है, तो बी का मान दिया गया है 1.8 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। इस वैल्यू को हम यहाँ पर नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए ए क्या है, ए यहाँ पर क्षेत्रफल है और क्षेत्रफल की वैल्यू दी गई है 1.6 सेंटीमीटर स्क्वायर।
और इस वैल्यू को भी यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर को हम मीटर स्क्वायर में परिवर्तित करेंगे तो यहाँ पर इसकी वैल्यू हो जाएगी 1.6 point six into ten raise power minus four और इसका मात्रक यहाँ पर मीटर स्क्वायर प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर हमें बी और ए की वैल्यू मिल गई और इसी वैल्यू को हम इसी फार्मूले में पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से फाइव बी की वैल्यू हो जाएगी बी बी का मान कितना है? इसका मान दिया गया है 1.8 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर और ए की वैल्यू हो जाएगी 1.6 point six into ten raise power minus four metre square. अब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब हम 1.8 का 1.6 से गुणा करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 2.88 और यहाँ पर हम गुणा कर देंगे 10 की घात माइनस चार से और ये यहाँ पर फाइव बी की वैल्यू हो जाएगी। अब इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर वेबर प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से जब हमने कुंडली को 0.3 सेकंड में 1.8 वेबर प्रति मीटर स्क्वायर के चुंबकीय क्षेत्र में रखा तो कुंडली से गुजरने वाला जो चुंबकीय फ्लक्स होगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी phi B is equal to two point eight eight into ten raise power minus four weber. अब यहाँ पर देखिए, कुंडली से गुजरने वाले फ्लक्स में परिवर्तन कितना हुआ? तो देखिए, जब हमने कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र से बाहर रखा था तो यहाँ पर पहला कंडीशन था और पहले कंडीशन में जो गुजरने वाला फ्लक्स था, इसकी वैल्यू थी शून्य। और दूसरे कंडीशन में जब हमने कुंडली को चुंबकीय क्षेत्र में रख दिया तो ये यहाँ पर दूसरा कंडीशन हो गया। और दूसरे कंडीशन में जो गुजरने वाला चुंबकीय फ्लक्स है, इसकी वैल्यू हो जाएगी 2.88 point eight eight into ten raise power minus four weber. दो कंडीशन है। तो यहाँ पर जो फ्लक्स में परिवर्तन होगा, यानी डेल्टा फाइव बी की वैल्यू हो जाएगी, इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से देखिए, इसकी वैल्यू हो जाएगी फाइव बी माइनस ज़ीरो। अब यहाँ से इसकी वैल्यू कितनी होगी? तो यहाँ से डेल्टा फाइव बी की वैल्यू हो जाएगी delta phi B is equal to two point eight eight into ten raise power minus four weber. तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने फ्लक्स में परिवर्तन की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर अगर हमें कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसके लिए फार्मूला क्या हो जाएगा? तो यहाँ से इसके लिए फार्मूला हो जाएगा E is equal to minus N delta phi B upon delta T. और इसी फार्मूले की सहायता से हम प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब एन क्या है? एन यहाँ पर कुंडली में फेरों की संख्या दी गई है और फेरों की संख्या यहाँ पर 25 दी गई है। अब इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यू को पुट करेंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी माइनस एन की वैल्यू है 25, 25 उतार देंगे। और डेल्टा फाइव बी की वैल्यू कितनी है? तो इसका मान अभी हमने कैलकुलेट किया है 2.88 point eight eight into ten raise power minus four और बटे में हम डेल्टा टी की वैल्यू को लिख देंगे। अब डेल्टा टी क्या है? तो देखिए जो डेल्टा टी है इसका मान है 0.3 क्योंकि 0.3 सेकंड में यहाँ पर फ्लक्स में परिवर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर डेल्टा टी के स्थान पर 0.3 लिख देंगे और ये यहाँ पर ई की वैल्यू हो जाएगी, यानी प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान हो जाएगा।
अब यहाँ पर जो टर्म प्राप्त हुआ है इसे हम कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से E की वैल्यू हो जाएगी E is equal to minus twenty five. अब यहाँ पर 2.88 में हमें 0.3 से भाग देना है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 9.6 और यहाँ पर 10 की घात माइनस चार से हम गुणा कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो टर्म प्राप्त हुआ है इसे एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे। तो 25 का हम 9.6 से गुणा करेंगे तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी माइनस दो सौ चालीस और इसमें हम 10 की घात माइनस चार से गुणा कर देंगे और ये यहाँ पर E की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर ये जो टर्म प्राप्त हुआ है इसे हम थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे। कैसे करेंगे, तो दशमलव को दो के बाद हम लगा देंगे। तो यहाँ से E की वैल्यू हो जाएगी E is equal to minus two point four zero into ten raise power minus two और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर वोल्ट प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऋण चिन्ह लगा हुआ है, तो ऋण चिन्ह का मतलब क्या होता है, देखिए ऋण चिन्ह यह बताता है कि विद्युत वाहक बल फ्लक्स के बढ़ने का विरोध कर रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम इस ऋण चिन्ह को हटा भी सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रश्न के पहले पार्ट को हल कर लिया, क्योंकि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का मान कितना होगा। तो यहाँ से इस वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम प्रश्न के दूसरे भाग को हल करेंगे और दूसरा भाग यहाँ से स्टार्ट होता है। पूछा जा रहा है कि यदि कुंडली के तार का प्रतिरोध 10 ओम हो तो उसमें कितना आवेश प्रवाहित होगा। तो यहाँ पर देखिए क्या चीज दी गई है उसे नोट करेंगे। तो यहाँ पर प्रतिरोध का मान दिया गया है और इसकी वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर 10 ओम। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे और यहाँ पर हमें आवेश की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, यानी Q के मान को कैलकुलेट करना है। तो इसके लिए फार्मूला हो जाएगा Q is equal to I into delta T। तो सबसे पहले यहाँ पर हम I की वैल्यू को ज्ञात करेंगे, यानी विद्युत धारा के मान को कैलकुलेट करेंगे। तो यहाँ पर I के लिए फार्मूला क्या होगा, देखिए I के लिए फार्मूला हो जाएगा I is equal to E upon R। E क्या है, विद्युत वाहक बल है और R यहाँ पर प्रतिरोध है और दोनों की वैल्यूज हमें ज्ञात हैं। तो इसी फार्मूले में हम मान को पुट कर देंगे। तो यहाँ से I की वैल्यू हो जाएगी E, E का मान दिया गया है 2.40 into ten raise power minus two volt, इसे हम नोट कर लेंगे और बटे में हम R की वैल्यू लिख देंगे और इसका मान दिया गया है 10 ओम। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ से जब इस वैल्यू को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से I की वैल्यू हो जाएगी I is equal to two point four zero into ten raise power minus two और बटे में 10 दिया हुआ है। इसे जब हम अंश में लेकर के जाएंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 10 की घात माइनस वन और यहां से I की वैल्यू हो जाएगी two point four zero into ten raise power minus three और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहां पर एम्पियर प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहां पर हमने I की वैल्यू कैलकुलेट कर लिया। अब यहां पर हम इस फार्मूले में सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहां पर देखिए, यहां पर हमें Q की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, यानी कुल प्रवाहित होने वाले आवेश के मान को ज्ञात करना है। तो यहां पर Q की वैल्यू हो जाएगी Q is equal to I, I का मान है 2.40 into ten raise power minus three और डेल्टा टी की वैल्यू कितनी है? तो देखिए डेल्टा टी का मान दिया गया है 0.3 सेकेंड, तो यहाँ पर हम 0.3 से गुणा कर देंगे। अब इस टर्म का हम गुणनफल ज्ञात करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जब इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 2.40 इंटू यहाँ पर लिखा हुआ है 10 की घात माइनस तीन और यहाँ पर लिखा हुआ है 0.3, तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 3 into ten raise power minus one और ये यहाँ पर क्यू की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए 2.40 का हमें 3 से गुणा करना है तो इसकी वैल्यू हो जाएगी 7.20 और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी 10 की घात माइनस चार और ये यहाँ पर क्यू की वैल्यू हो जाएगी और इसका मात्रक क्या होगा? तो देखिए यहाँ पर हमने आवेश की वैल्यू को कैलकुलेट किया है और आवेश का मात्रक हो जाएगा कूलाम। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रवाहित होने वाले कुल आवेश की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि 10 सेंटीमीटर त्रिज्या, 500 फेरों तथा 2 ओम प्रतिरोध की एक वृत्ताकार कुंडली को इसके तल के लंबवत पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र के क्षैतिज घटक में रखा गया है। इसे अपने ऊर्ध्व व्यास के परितः 0.25 सेकंड में 180 अंश के कोण से घुमाया जाता है। कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल तथा वैद्युत धारा की गणना कीजिए। अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का क्षैतिज घटक दिया गया है तीन गुणे दस की घात माइनस पांच टेस्ला। अब यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम ये ज्ञात करेंगे कि घूर्णन से पहले कुंडली में प्रारंभिक फ्लक्स की वैल्यू कितनी थी। तो देखिए जो प्रारंभिक फ्लक्स होगा इसे हम फाई वन से व्यक्त कर देंगे और इसके लिए फार्मूला हो जाएगा phi one is equal to B into A. अब यहाँ पर बी क्या है? बी चुंबकीय क्षेत्र है और ए यहाँ पर कुंडली का क्षेत्रफल है। अब यहाँ पर देखिए इस फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे तो बी की वैल्यू कितनी है? इसका मान दिया गया है तीन गुणे दस की घात माइनस पांच टेस्ला। तो यहाँ पर इस वैल्यू को हम नोट कर लेंगे। अब यहाँ पर ए दिया गया है, ए क्या है? कुंडली का क्षेत्रफल है। अब यहाँ पर देखिए कुंडली एक वृत्ताकार कुंडली होती है और वृत्त के क्षेत्रफल के लिए फार्मूला होता है पाई इंटू आर स्क्वायर. अब यहाँ पर देखिए आर की वैल्यू कितनी है, तो यहाँ पर कुंडली की त्रिज्या दी गई है 10 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम वैल्यू लिख देंगे तीन गुणे दस की घात माइनस पांच और यहाँ पर पाई की वैल्यू को ऐसे उतार देंगे और आर का मान कितना होगा, तो यहाँ पर देखिए 10 सेंटीमीटर दिया गया है, इसे हम मीटर में परिवर्तित करके लिखेंगे तो यहाँ पर आर के स्थान पर हो जाएगा दस गुणे दस की घात माइनस दो और यहाँ पर इसका मात्रक क्या होगा, तो मीटर हो जाएगा और इसका हम वर्ग कर देंगे तो ये यहाँ पर हो जाएगी फाइव वन की वैल्यू। अब यहाँ पर जो टर्म प्राप्त हुआ है इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर जब इसे कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी phi one is equal to तीन गुणे दस की घात माइनस पांच, यहाँ पर हम पाई से गुणा कर देंगे और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस एक और इसका हम वर्ग कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए यहाँ से फाइव वन की वैल्यू हो जाएगी तीन गुणे दस की घात माइनस पांच, इसमें हम पाई से गुणा कर देंगे और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस वन गुणे दस की घात माइनस वन। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से फाइव वन की वैल्यू हो जाएगी तीन गुणे, अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर दस की घात माइनस पांच गुणे दस की घात माइनस एक गुणे दस की घात माइनस एक, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस सात और यहाँ पर पाई से हम गुणा कर देंगे और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर वेबर प्राप्त हो जाएगा, या इसे हम थोड़ा सा रीअरेंज करके भी लिख सकते हैं। तो यहाँ से फाइव वन की वैल्यू हो जाएगी तीन पाई गुणे दस की घात माइनस सात और यहाँ पर इसका मात्रक वेबर हो जाएगा और ये यहाँ पर प्रारंभिक फ्लक्स की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम ये ज्ञात करेंगे कि घूर्णन के पश्चात कुंडली में जो उत्पन्न होने वाला अंतिम फ्लक्स होगा उसकी वैल्यू कितनी होगी। तो यहां से इसकी वैल्यू हो जाएगी phi two is equal to minus three pi into ten raise power minus seven और इसका मात्रक यहाँ पर वेबर प्राप्त हो जाएगा। अब आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि दोनों फ्लक्स की वैल्यू समान क्यों है, तो देखिए जो कुंडली है वह समान चुंबकीय क्षेत्र में रखी गई है, कुंडली का क्षेत्रफल जो होगा वह दोनों परिस्थितियों में समान होगा। लेकिन यहां पर माइनस चिन्ह क्यों लगाया गया है, क्योंकि एक परिस्थिति में कुंडली से जो निकलने वाला फ्लक्स होगा वह बाईं तरफ से निकलेगा, तो दूसरी परिस्थिति में जो फ्लक्स होगा वह दाहिनी तरफ से निकलेगा। तो यहां पर घूर्णन के पश्चात जो अंतिम फ्लक्स होगा इसकी वैल्यू हो जाएगी phi two is equal to minus three pi into ten raise power minus seven weber. अब यहां पर देखिए फ्लक्स में परिवर्तन की वैल्यू कितनी होगी, तो फ्लक्स में जो परिवर्तन होगा इसे हम डेल्टा फाई से व्यक्त कर देंगे। तो डेल्टा फाई की वैल्यू कितनी होगी, यहां से इसकी वैल्यू हो जाएगी phi two minus phi one. अब इस फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे तो फाई टू की वैल्यू है minus three pi into ten raise power minus seven weber minus phi one की वैल्यू कितनी है, इसका मान हो जाएगा three pi into ten raise power minus seven weber और ये यहाँ पर डेल्टा फाई की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर इसकी वैल्यू कितनी होगी, तो यहां से जब इसे हम सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू हो जाएगी minus six pi into ten raise power minus seven weber. तो इस प्रकार से यहां पर हमने फ्लक्स में परिवर्तन की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया। अब यहां पर देखिए, यहां पर प्रश्न में हमसे पूछा क्या जा रहा है, तो प्रश्न में हमसे यही पूछा जा रहा है कि कुंडली में उत्पन्न होने वाले प्रेरित विद्युत वाहक बल की गणना कीजिए। तो यहां पर देखिए प्रेरित विद्युत वाहक बल के लिए जो फार्मूला होता है उसकी वैल्यू होती है E is equal to minus N delta phi upon delta T और इसी फार्मूले में हम सभी मान को पुट कर देंगे। तो यहां पर देखिए n क्या है, n यहां पर फेरों की संख्या है। अब फेरों की संख्या यहां पर 500 दी गई है, तो n के स्थान पर यहां हम 500 पुट कर देंगे। और डेल्टा फाई की वैल्यू कितनी है, तो देखिए इसकी वैल्यू दी गई है minus six pi into ten raise power minus seven और बटे में हम डेल्टा टी की वैल्यू को पुट कर देंगे। और डेल्टा टी का मान कितना दिया गया है, तो देखिए इसकी वैल्यू दी गई है 0.25 सेकंड, तो यहां पर हम वैल्यू पुट कर देंगे 0.25 सेकंड और ये यहां पर ई की वैल्यू हो जाएगी। अब यहां पर देखिए, यहां पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहां पर जब इसका गुणनफल ज्ञात करेंगे तो ये माइनस और ये माइनस कैंसिल हो जाएगा, तो यहां से ई की वैल्यू हो जाएगी E is equal to, देखिए यहां पर 500 लिखा है तो इसे लिख देंगे पांच गुणे दस की घात दो, इसमें हम छह से गुणा कर देंगे और यहाँ पर पाई से गुणा किया गया है तो पाई की वैल्यू हो जाएगी तीन दशमलव एक चार और इसमें हम गुणा कर देंगे दस की घात माइनस सात से और बटे में हम लिख देंगे जीरो पॉइंट टू फाइव से। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से E की वैल्यू हो जाएगी E is equal to, यहाँ पर देखिए पांच का छह से गुणा किया गया है और इसके पश्चात तीन दशमलव एक चार से गुणा किया गया है, तो इन तीनों का जब हम गुणनफल ज्ञात करेंगे तो यहां से इसकी वैल्यू हो जाएगी चौरानवे दशमलव दो और बटे में लिखा हुआ है जीरो पॉइंट टू फाइव, इसे हम उतार देंगे और यहां पर गुणा किया गया है दस की घात माइनस सात गुणे दस की घात दो, तो यहां से वैल्यू हो जाएगी दस की घात माइनस पांच। अब यहां पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो चौरानवे दशमलव दो में हमें जीरो पॉइंट टू फाइव से भाग देना है, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, यहां पर देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी तीन सौ छिहत्तर दशमलव आठ और यहां पर हम गुणा कर देंगे दस की घात माइनस पांच से और ये यहां पर ई की वैल्यू हो जाएगी। अब यहां पर देखिए, यहां पर इस टर्म को हम थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे, दशमलव को हम तीन के बाद लगा देंगे तो यहां से ई की वैल्यू हो जाएगी E is equal to three point seven six into ten raise power minus three और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर वोल्ट प्राप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रश्न के पहले पार्ट को हल कर दिया, यानी प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू को कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम प्रश्न के दूसरे पार्ट को हल करेंगे और पूछा जा रहा है कि यहाँ पर वैद्युत धारा की वैल्यू कितनी होगी। तो यहाँ पर देखिए, वैद्युत धारा को कैलकुलेट करने के लिए हम फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे I is equal to E upon R। E क्या है, विद्युत वाहक बल है और R यहाँ पर प्रतिरोध है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस फार्मूले में हम सभी वैल्यू को पुट करेंगे तो यहां से E की वैल्यू कितनी होगी, इसका मान अभी हमने कैलकुलेट किया है three point seven six into ten raise power minus three volt और बटे में हम R की वैल्यू को लिख देंगे। देखिए यहां पर कहा जा रहा है कि दो ओम का प्रतिरोध वृत्ताकार कुंडली से जुड़ा हुआ है, तो R की वैल्यू यहां पर दो प्राप्त हो जाएगी। अब यहां पर इस टर्म को एक बार फिर से हम सॉल्व करेंगे तो यहां पर देखिए 3.76 में हमें दो से भाग देना है, तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, यहां से इसकी वैल्यू हो जाएगी 1.88 और यहां पर 10 की घात माइनस तीन से हम गुणा कर देंगे और ये यहां पर I की वैल्यू हो जाएगी और इसका मात्रक क्या होगा, तो देखिए इसका मात्रक यहां पर एम्पियर हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहां पर हमने बहने वाली धारा की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया।
अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि संलग्न चित्र में प्रदर्शित कुंडली से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स कुंडली के लंबवत तथा कागज के भीतर निम्न समीकरण द्वारा परिवर्तित होता है। अब यहाँ पर फ्लक्स की वैल्यू दी गई है phi B is equal to six T square plus seven T plus one, जहां फाइव बी मिली वेबर में दिया गया है और समय यहाँ पर सेकंड में दिया गया है। इसके पश्चात यहाँ पर कहा जा रहा है कि t बराबर दो सेकंड पर कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल क्या होगा।
और इसके पश्चात यहाँ पर कहा जा रहा है कि प्रतिरोध आर में धारा तथा धारा की दिशा क्या होगी। आर की वैल्यू यहाँ पर दी गई है 10 ओम। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो फ्लक्स की वैल्यू दी गई है, इसका मान हो जाएगा phi B is equal to six T square plus seven T plus one और इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे और इसका मात्रक यहाँ पर मिली वेबर में दिया गया है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कहा जा रहा है कि t बराबर दो सेकंड पर कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए, फैराडे के नियम के अनुसार जो प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है, इसके लिए फार्मूला होता है E is equal to N D phi B upon D T और इसी फार्मूले की सहायता से हम विद्युत वाहक बल की वैल्यू को कैलकुलेट कर लेंगे। अब यहाँ पर एन क्या है? तो एन यहाँ पर कुंडली में फेरों की संख्या है। अब यहाँ पर आप इस चित्र को देखिए, तो इस चित्र में जब आप देख रहे होंगे कि तो फेरों की संख्या यहाँ पर एक दिखाई दे रही है, तो एन के स्थान पर यहाँ पर हम वन पुट कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए d phi B upon D T की वैल्यू क्या होगी? तो देखिए यहाँ पर जो फाइव बी का टर्म दिया गया है, इसे टी के सापेक्ष डिफरेंशिएट किया गया है, अवकलन किया गया है। तो यहाँ पर अगर हमें d phi B upon D T की वैल्यू को कैलकुलेट करना हो तो इसकी वैल्यू हो जाएगी बारह टी प्लस सेवन। अब यहाँ पर देखिए, इस वैल्यू को हमें दो सेकंड के समयांतराल पर कैलकुलेट करना है, यानी टी पर टी जहाँ पर लिखा हुआ है उस स्थान पर हम दो पुट कर देंगे। तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी बारह गुणे दो प्लस सात। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी चौबीस प्लस सात और यहाँ से वैल्यू हो जाएगी इकतीस। अब यहाँ पर हमें d phi B upon D T की वैल्यू मालूम है और एन की वैल्यू मालूम है। इन दोनों वैल्यूज को इसी फार्मूले में हम पुट कर देंगे। तो चलिए पुट करते हैं। तो यहाँ से ई की वैल्यू हो जाएगी एक गुणे इकतीस और इसका मात्रक क्या होगा? तो देखिए, इसका मात्रक यहाँ पर मिली वोल्ट प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर हम मात्रक लिखना नहीं भूलेंगे, अन्यथा आपका प्रश्न गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने प्रश्न के पहले पार्ट को सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम प्रश्न के अगले भाग को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि प्रतिरोध आर में धारा तथा धारा की दिशा क्या होगी। तो यहाँ पर देखिए 10 ओम का प्रतिरोध है, यानी यहाँ पर आर की वैल्यू 10 ओम दी गई है। अब हमें यह कैलकुलेट करना है कि 10 ओम के प्रतिरोध से धारा की वैल्यू कितनी होगी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से धारा यानी आई की वैल्यू हो जाएगी I is equal to E upon R. E क्या है? विद्युत वाहक बल है और आर यहाँ पर प्रतिरोध की वैल्यू है। अब यहाँ पर इसी फार्मूले में ई और आर की वैल्यू को पुट कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए ई की वैल्यू 31 मिली वोल्ट दिया गया है, इसे हम पुट कर देंगे और आर की वैल्यू यहाँ पर 10 ओम दी गई है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ से आई की वैल्यू हो जाएगी 3.1 और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर मिली एम्पियर हो जाएगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने धारा की वैल्यू को भी कैलकुलेट कर लिया। अब यहाँ पर देखिए, प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि धारा की दिशा क्या होगी। तो देखिए, जो यहाँ पर कुंडली है, ये कुंडली यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र में रखा हुआ है और जो चुंबकीय क्षेत्र है इसे क्रॉस से दर्शाया गया है। और जब चुंबकीय क्षेत्र को क्रॉस से दर्शाया जाता है तो इसका मतलब ये है कि चुंबकीय क्षेत्र रेखाएँ स्क्रीन के अंदर जा रही हैं, यानी हमसे दूर जा रही हैं।
अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हम अपने दाहिने हाथ को लेंगे और दाहिने हाथ को खोल देंगे, उसकी हथेली को खोल देंगे। तो दाहिने हाथ की चार उंगलियों को हम चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में रखेंगे। तो जो अंगूठा होगा, ये अंगूठा ऊपर की दिशा की तरफ़ चला जाएगा। यानी कहने का मतलब ये है कि जो धारा प्रवाहित होगी वह कुछ इस दिशा में प्रवाहित होगी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में प्रवाहित होगी। तो इस प्रकार से धारा यहाँ पर प्रवाहित होगी, इसी प्रकार से धारा यहाँ पर प्रवाहित होगी, और जब धारा यहाँ पर पहुंचेगी तो इस दिशा में हो जाएगी, और जब धारा यहाँ पर पहुंचेगी तो इस दिशा में हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, जब धारा इस भुजा पे पहुंचेगी तो इस डायरेक्शन में हो जाएगी। तो यहाँ पर आप क्या देख रहे हैं, इस भुजा पर प्रतिरोध जुड़ा हुआ है, और जब धारा प्रतिरोध से जुड़ी हुई भुजा पर पहुंचेगा तो धारा की जो दिशा होगी वह बाईं ओर से दाईं ओर हो जाएगी। तो इस प्रकार से यहाँ पर हम कह सकते हैं कि प्रतिरोध में जो धारा की दिशा होगी वह बाईं ओर से दाईं ओर हो जाएगी। अब हम अपने अगले आंकिक प्रश्न को हल करेंगे और यहाँ पर हमसे पूछा जा रहा है कि एक वायुयान जिसके पंखों के बीच के नोक के बीच की दूरी 40 मीटर है, क्षैतिज दिशा में 360 किमी प्रति घंटा की चाल से उड़ रहा है। अब यहाँ पर देखिए, कहा जा रहा है कि उड़ान के स्थान पर पृथ्वी के संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र का मान पांच दशमलव चार गुणे दस की घात माइनस पांच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर है तथा नति कोण का मान 30 डिग्री है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि वायुयान के पंखों के नोक के बीच प्रेरित विभवांतर का मान ज्ञात कीजिए। और यहाँ पर दूसरे कंडीशन में कहा जा रहा है कि यदि पंखों की नोकों के बीच तारों द्वारा एक बल्ब जोड़ दिया जाए तो क्या वह बल्ब जलेगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमारे पास एक वायुयान है जो आसमान में क्षैतिज दिशा में उड़ रहा है। तो जब ये उड़ेगा तो पृथ्वी के ऊर्ध्वाधर दिशा में जो चुंबकीय क्षेत्र है यह इसको काटते हुए उड़ेगा। तो यहाँ पर ये वायुयान चुंबकीय क्षेत्र को काट रहा है। अब यहाँ पर प्रश्न में क्या-क्या चीजें दी गई हैं, सबसे पहले इसे हम नोट करेंगे। तो देखिए, कहा जा रहा है कि पृथ्वी के संपूर्ण चुंबकीय क्षेत्र का मान दिया गया है पांच दशमलव चार गुणे दस की घात माइनस पांच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। तो इसे हम बीई से व्यक्त कर देंगे, यानी पूरे पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र है, और इसकी वैल्यू दी गई है पांच दशमलव चार गुणे दस की घात माइनस पांच वेबर प्रति मीटर स्क्वायर। इस वैल्यू को यहाँ पर हम नोट कर लेंगे। और क्या दिया जा रहा है, तो नति कोण का मान दिया जा रहा है, यानी यहाँ पर थीटा की वैल्यू दी जा रही है और इसका मान हो जाएगा यहाँ पर तीस डिग्री। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ऊर्ध्वाधर दिशा में पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र है इसकी वैल्यू क्या होगी, तो यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी B V is equal to, यहाँ से फार्मूला हो जाएगा बी ई साइन थीटा। अब इसी फार्मूले में हम सभी वैल्यू को पुट कर देंगे। तो बी ई की वैल्यू दी गई है पांच दशमलव चार गुणे दस की घात माइनस पांच और यहाँ पर हम लिख देंगे साइन तीस। अब इस वैल्यू को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू हो जाएगी पांच दशमलव चार गुणे दस की घात माइनस पांच और साइन तीस की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी एक बटे दो और ये यहाँ पर बीवी हो जाएगी, यानी वर्टिकल कंपोनेंट में चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू। तो यहाँ पर देखिए यहाँ से बीवी की वैल्यू हो जाएगी दो दशमलव सात गुणे दस की घात माइनस पांच। और इसका मात्रक क्या होगा? तो इसका मात्रक यहाँ पर वेबर प्रति मीटर स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें कैलकुलेट क्या करना है। तो देखिए यहाँ पर हमें कैलकुलेट करना है कि वायुयान के पंखों के बीच प्रेरित विभवांतर की वैल्यू कितनी होगी। तो प्रेरित विभवांतर को हम ई से व्यक्त करते हैं और इसके लिए फार्मूला हो जाएगा E is equal to B V L. L क्या है? L यहाँ पर चालक की लंबाई है, V यहाँ पर वेलोसिटी है यानी किस चाल से वह गति कर रहा है, और B यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र है। लेकिन यहाँ पर देखिए जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मान BV है, तो हम इसे थोड़ा सा परिवर्तित कर देंगे। तो यहां से E के लिए फार्मूला हो जाएगा B V into V into L. अब यहां पर देखिए, यहां पर हम सभी वैल्यूज को इसी फार्मूले में पुट कर देंगे। तो BV की वैल्यू कितनी है, इसका मान दिया गया है 2.7 point seven into ten raise power minus five. V की वैल्यू कितनी है, तो देखिए जो वायुयान है वह यहां पर 360 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से उड़ रहा है, तो यहां पर इसे हम मीटर में परिवर्तित करेंगे। तो देखिए यहां पर हम 360 लिख देंगे और इसमें हम 1000 से गुणा कर देंगे और बटे में हम 60 गुणे 60 कर देंगे, तो ये वैल्यू यहां पर मीटर प्रति सेकंड में परिवर्तित हो जाएगी। अब यहां पर देखिए L की वैल्यू कितनी है, तो यहां पर देखिए कहा जा रहा है कि एक वायुयान जिसके दोनों पंखों के नोक के बीच की दूरी 40 मीटर है, तो यहां पर जो हमें वैल्यू कैलकुलेट करनी है दोनों पंखों के नोक के बीच की दूरी को लेना है, तो इनके बीच की जो दूरी है इसका मान 40 मीटर है और इस वैल्यू को भी हम यहाँ पर नोट कर लेंगे और ये यहाँ पर E की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ से एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, दूसरे जीरो से दूसरा जीरो कैंसिल हो जाएगा और छह का छह में हम गुणा करेंगे तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 36। तो यहाँ पर E की वैल्यू हो जाएगी 2.7 point seven into ten raise power minus five, यहाँ पर हम 100 से गुणा कर देंगे और यहाँ पर हम 40 से गुणा कर देंगे। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इस टर्म को हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर 2.7 का 40 से गुणा किया गया है तो इसकी वैल्यू कितनी होगी, यहाँ से इसकी वैल्यू हो जाएगी 108 और यहाँ पर गुणा किया गया है 10 की घात माइनस पांच का और यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी 10 की घात दो और ये यहाँ पर ई की वैल्यू हो जाएगी। अब इसे हम एक बार फिर से सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ से वैल्यू हो जाएगी 108 गुणे दस की घात माइनस तीन और ये यहाँ पर ई की वैल्यू हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए 10 की घात माइनस तीन की वैल्यू को अगर हम हटा दें तो यहाँ से ई की वैल्यू हो जाएगी 0.108 और इसका मात्रक क्या होगा, तो इसका मात्रक यहाँ पर वोल्ट प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए जो वायुयान के दोनों पंखे हैं इनके बीच उत्पन्न होने वाला जो प्रेरित विभवांतर है इसकी वैल्यू हो जाएगी E is equal to zero point one zero eight volt. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर प्रश्न में हमसे ये कहा जा रहा है कि यदि पंखों की नोकों के बीच तारों द्वारा एक बल्ब जोड़ दिया जाए तो क्या वह बल्ब जलेगा। तो यहाँ पर देखिए ये पंखे हैं और इनकी नोकों के बीच अगर हम तार के द्वारा एक बल्ब जोड़ दें तो यहाँ पर एक पथ, परिपथ का निर्माण हो जाएगा। लेकिन ये जो परिपथ होगा इस परिपथ में धारा नहीं प्रवाहित होगी। क्यों नहीं प्रवाहित होगी? क्योंकि देखिए जो विमान है यह एक नियत चाल से उड़ रहा है, 307 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से उड़ रहा है।
तो यहाँ पर जो चुंबकीय फ्लक्स होगा, इसके मान में परिवर्तन नहीं होगा। और जब तक चुंबकीय फ्लक्स के मान में परिवर्तन नहीं होगा, तब तक यहाँ पर परिपथ में धारा नहीं प्रवाहित होगी। और जब धारा नहीं प्रवाहित होगी तो जो बल्ब जोड़ा जाएगा वह नहीं जलेगा। तो इस प्रकार से अगर हम बल्ब जोड़ दें या पंखा जोड़ दें या कुछ भी जोड़ दें तो यहाँ पर वह कार्य नहीं करेगा, वह नहीं जलेगा। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमने इस आंकिक प्रश्न को हल कर लिया।